नमस्कार बच्चों, Welcome to Education Therapy, मैं हूँ अख्लेश्ट, आज मैं आप लोगों को उक्तर प्रदेश बोर्ट, कछाथ, विसेविज्ञान, मैं पार्ट दो के अभ्यास प्रस्णों को हल कराऊंगा, पार्ट दो जिसका नाम है मानो निर्मित वस्त्वें, तो शुरू करते हैं इस नाम से भी जानते हैं और वो नाम होता है स्टाइरोन, ठीक है, तो यहाँ पर सही हो जाएगा हमारा स्टाइरोन, अगला प्रस्ण देखते हैं, पौधों का मुख्य पोसक तत्व है, तो पौधों का सबसे मुख्य पोसक तत्व क्या होता है, नाइट्रोजन, ठीक, पौदे कीट भक्षी होते हैं ठीक है तो नाइट्रोजन की कमी हो जाने की कारण होते हैं और वो कीटो को अपना भोजन बना के उन कीटो से नाइट्रोजन की पूर्ती करते हैं चलिए अगला देखते हैं फेरिक आक्साइड मिलाने से निर्मित कांच होता है तो फेरिक आक्साइड मिलाने से जो कांच निर्मित होता है वो हलका नीला रंग का होता है ठीक है? उसका रंग कैसा होता है? हलका नीला होता है अगला प्रसंद देखते हैं खिडकियों में प्रयोग किया जाता है, तो खिडकियों में क्या प्रयोग किया जाता है, साधारड या मृदुकाँच, जो खिडकी होते हैं उसमें साधारड या मृदुकाँच जिसको हम कहते हैं, उनका इस्तमाल हम करते हैं, अगला परसंद देखिए, सही गलत का निशान प्लास्टिक के बरतन बनाने में किया जाता है अगला देखिए यह सूती है सूती रेसम उन ठीक यह क्या है प्राकिर्तिक रेसे हैं यह सारे प्राकिर्तिक रेसे हैं दूप के चस्मे सूर की परावैगनी किरोडों से आखो को बचाते हैं जो दूप के चस्मे जो लगाते हैं वो सूरत से आने वाली परावैगनी किरोडों से हमारी आखो को बचाते हैं अगळा देखते हैं Sodium Hydroxide और водопति तेल की क्रिया से क्या बनता है साबुन बनता है यह याद कर लेंगे आप son वद्शुर्ब और Sodium Hydroxide की क्रिया से क्या तयार होता है साबुन तयार होता है अग्ळा देखिए Sulcist basis रेसों से बने कपड़े आधिक टिकाऊ और सस्ते होते हैं तो जो संसलेसित मतलब संसलेसित मतलब ऐसे रेसे जो मानो निर्मित है उन्हें हम संसलेसित रेसे भी कहते हैं ठीक है चलिए अगला देखते हैं प्रस नंबर चार प्रस नंबर चार में पहला देखते हैं का प्रस च जैसे पहाण, नदी, समुद्र, जील, मिट्टी, वायू, आदी, यह सब क्या है, प्राकर्तिक वस्तु एं, जो वस्तु एं, मनुस द्वारा बनाई या निर्मित की जाती हैं, उन्हें मानुनिर्मित वस्तु कहते हैं, जैसे वस्त्र, किरिसी, यंत्र, मकान, साबू, सीमन, ठीक है तो ये होते हैं मानवन निर्मेन और प्राकिर्तिक बश्टु में अगला प्रस्द देखते हैं किनी कि चार प्रकार के जुनाल रिखे तो इसका उतर दीखिये पहला साथार्य ड्यम्रिदु काच科 ठोर काच्च कलिन्ट काच और फोटो क्रोमिक कांच विये चार प्रकार के कांच होते हैं ठीक है चारू के नाम आपको याद होने चाहिए अगला प्रसंद देखते हैं पालिथीन, टेफलान, एक्रिलिक तथा बेकलाइट के एक-एक उप्योग लिखिए चलिए इनका उप्योग देखते हैं पालिथीन का उप्योग थैली बनाने में टेफलान का उप्योग, नानिस्टिक बरतन पर उस्मा रोधी परत चड़ाने में एक्रिलिक का उप्योग, कारियों ट्रकों की खिड़कियां बनाने में बेकलाइट का उपयोग, बिजली के पलग, स्विच, कंगी और जो हमारे बरतन होते हैं, उनके हथे बनाने में किया जाता है, ठीक है, तो ये प्रयोग हैं हमारे इन सभी वस्तूओं के, इन सभी चीजों का हम किन-किन वस्तूओं में प्रयोग करते हैं, ठीक है, चलिए, पनस्पती तेल और सोडियम अथवा पोटेसियम हाइडराकसाइट की पारस परिक क्रियादवारा बनाया जाता है, फिर कठोर जल के साथ साबुन एक सक्थ पदार बनाता है, इस प्रकार ना तो जाग बनती है, ना ही सफाई होती है, वहीं अगर आप मार्जक की बात करें, तो ये पेट्रोलियम हाइडरो कारबन से बनते हैं, ये कठोर जल के साथ भी आसानी से जाग बनाते हैं, इस प्रकार कपड़े सुगमता से साफ हो जाते हैं, यानि जो सर्फ यूज करते हैं, आप या डिटर्जेंट केक यूज करते हैं, डिटर्जेंट केक मतलब जो रिन बरतन अर्थाग, पकी हुई मिट्टी को ही मृतिका कहते हैं अगला देखते हैं संसलेशित रेसे क्या है चलिए इसका उतर देखते है मानौ निरिमित रेसे जैसे रेयान, नायलान, टेरिलीन, डेक्रान आधि प्राक्रितिक रेसे क्या स्थान پर प्रियोग होते हैं इन्हें संसलेसित रेसे कहलाते हैं या ये संसलेसित रेसे कहे जाते हैं इनका उपयोग प्रक्रतिक रेसम जैसे उन तथा रेसम के अस्थान पर होता है संसलेसित रेसे प्राया उन तथा रेसम की भात ही दिखने वाले बनाये जाते हैं यानि आपने देखा होगा कि उन और रेसम की भात ही ऐसे बहुत सारे रेसे आते हैं डिक्रान हो गया नाइलान हो गया जिनका इस्तमाल हम वस्तर बनाने में या और भी कई चीजों में करते हैं ठीक है चलिए पांच वा प्रसन देखते हैं वस्तुएं मानो निर्मित वस्तुएं कहलाती है ठीक है इसका संबंद है फिर मकान बनाने में इंट सीमेंट सरीया आधिका प्रयोग किया जाता है सीमेंट के नए प्लास्टर पर पानी का छिड़काव आवश्यक होता है किरसी इत्पाद बढ़ाने के लिए उर्वरकों का उ यह एकडम सामने सामने लिखे हुएं जिनका जिससे संबंद है ठीक है ये भी आपका उत्तर हो गया प्रस नंबर छे, प्रस नंबर छे का पहला देखिए क्या कह रहा है प्रस नंबर छे का बूमी में पोशक तत्तों की पूर्ती के लिए कौन कौन से उपाय किये जा सकते हैं चलिए इसका उतर देखते हैं बूमी में पोशक तत्तों की पूर्ती के लिए निमन उपाय किये जा सकते हैं पहला देखिए, भूमी को जोद कर कुछ समय के लिए छोड़ दिया जाए, जिससे पोशक तत्तों की पूर्ती पर्यावरण से स्वता होती रहे। दूसरा बिंदु देखिए, फसद चक्र के नियमों का पालन किया जाए। तीसरा बिंदु देखते हैं, भूमी के पोशक तत्तों की तत्काल पूर्ती के लिए विभी ने रासायनिक खादों का प्रयोग किया जाए। तो ये कुछ बिंदु थे जिनके द्वारा हम भूमी की पोशक तत्तों को बढ़ा सकते थे। अगला प्रसंद देखते हैं, धूप के बाहर निकलने पर हम धूप के चसमे का प्रयोग क्यों करते हैं। अगला प्रसंद देखिए, संसलेसित रेसे से बने वस्त्र जल्दी क्यों सूख जाते हैं। देखिए, इसका उत्तर संसलेसित रेसे से बने वस्त्र हलके होते हैं और इनमें सुकुडन नहीं होती। इसलिए ये जल्दी सूख जाते हैं या सूखते हैं ठीक है? चलिए. अगला देखते हैं जैव निमनी करडिये एवं जैव अनिमनी करडिये में अंतर लिखे देखे इसका अंतर देखते हैं उतर देखे जैव निमनी करडिये पहले पदार्थ जो प्राकिर्तिक प्रकिरिया जैसे जीवाडू की क्रिया द्वारा अभटित हो जाता है जैव निमनी करडिये कहलाता है जैसे कागज, सूती, कपड़ा, उनिवस्त ठीक है? अब आनिमनी करडिये देखते हैं जैव आनिमनी करडिये क्या होता है? पदार्थ प्राकिर्तिक प्रक्रियाओं द्वारा सरलता से विगडित नहीं होते जैव आनिमनी करडिये कहलाता जैसे प्लास्टिक के थैलियां इसलिए कहते हैं कि हमें प्लास्टिक के जो सामान होते हैं उनका इस्तमाल कम करना चाहिए क्योंकि ये प्राकिर्ट में बर्सों तक पड़े रहते हैं और ये अब भटित नहीं होते ठीक है और इससे हानिक का हमारी जो भूमी है वो भी कम उपजाओ होती है और अगर ये कोई जानवर खा लेते हैं पॉलिथीन तो उन्हें भी दिक्कत होती है ठीक है तो बहुत सारी परिशानिया होती है इसलिए पॉलिथीन का इस्तमाल कम से कम करना चाहिए चलिए तो ये सारे प्रस्ण आपके हलो चुके हैं इस पार्ट के अगर कहीं कोई दिक्कत है कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते है ठीक है अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ साथ टेलीग्राम चैनल को भी जॉइन करें जहांपे आपको मेरे द्वारा बनाई गई जो पीडियो फाइल्स है जो पाठ हम पढ़ रहे हैं और जो सलूशन हम हल कर रहे हैं पाठ होके उनकी पीडियो फाइल आपको वहां मिल जाएगी तो ये था एंड इस वीडियो का गॉड ब्लस यू आग